नमस्कार, PP News Line के प्राइम टाइम में आप सबका स्वागत। मैं हूं रजनी अनुभव। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं आज दिन भर की प्रमुख सुर्खियों पर।
अनुच्छेद 370 की आड़ में कश्मीरी हुक्मरानों ने रोहिंग्यों का किया समर्थन। जम्मू कश्मीर में मौसम ने फिर बदली करवट। ट्रांसपोर्टर्स को फिर मिली राहत, वाहन सीमा में हुई बढ़ोतरी। और सिरपट्टी सवन फिर पहुंचा देने अमन का पैगाम।
अब खबरें विस्तार से।
केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के ट्रांसपोर्टरों की बहुत देर से मांग बुधवार को सरकार ने पूरी कर दी। प्रदेश की 15 वर्ष की आयु पूरी करने वाले कमर्शियल और नॉन कमर्शियल वाहनों की आयु अब 25 वर्ष तक बढ़ाने का फैसला लिया गया है। All J and K passenger transport welfare association के चेयरमैन टीएस वजीर, महासचिव विजय शर्मा, मिनी बस वर्कर्स यूनियन के अध्यक्ष विजय सिंह चिब और ट्रांसपोर्टर वर्ग के प्रतिनिधियों की बैठक में उन्होंने ये बात ट्रांसपोर्ट कमिश्नर प्रदीप कुमार से कही। भारत पाकिस्तान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर बंदूकें खामोश हैं तो विदेशी मेहमान सिरपट्टी सवन अमन का पैगाम देने पहुंच गए हैं। ये मेहमान दोनों देशों के वेटलैंड पर कलरव कर लोगों का ध्यान खींच रहे हैं। गराना वेटलैंड पर पहुंचे दुनिया के सबसे ऊंचाई पर उड़ने वालों वाले मशहूर पक्षी सिरपट्टी सवन ठंडे पठारों से अगले चार माह यहां डेरा जमाएंगे। इस ओर गराना, घरानी, कपूरपुर, अवताल, बारकपुर तो सीमा पार पाकिस्तान में निक्की ठडिया, बड़ी ठडिया, कजलेआम, नदरोवाल में ये सिरपट्टी सवन उड़ान भर रहे हैं और अपने कलरव से दोनों ओर के लोगों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित कर रहे हैं। मंगलवार को तकरीबन 300 सिरपट्टी सवन प्रवासी पक्षियों ने घराना के तालाब में अटखेलियां की, मगर इससे पहले ये पक्षी लंबे समय तक सीमा के दोनों ओर चक्कर लगाते रहे। घराना में इन पक्षियों को राजहंस के नाम से भी जाना जाता है। सिलेटी सफ़ेद रंग की इन पक्षियों के सिर के पीछे बनी दो काली पट्टियों से इसकी आसानी से पहचान की जा सकती है। पर्यावरणविद का कहना है कि अभी तो ये शुरुआत है, देखते ही देखते सीमा पर तकरीबन 6000 सिरपट्टी सवन पक्षियों का जमावड़ा होने वाला है। चिप्स बनाने वाले आलू की खेती इन दिनों परवान चढ़ रही है। अरनिया के किसान बसंत सैनी ने ही 250 कनाल में ये आलू लगाया है, जो जनवरी में पूरी तरह से तैयार हो जाएगा। इस आलू का साइज बेहतर है, ऐसे में अच्छी फसल तैयार होने की उम्मीद है। ये पहला मौका है जब जम्मू में चिप्स बनाने वाले आलू इतनी बड़े क्षेत्र में लगा है। ये आलू सीधे चिप्स बनाने वाली कंपनियां उठा लेंगी। कृषि विभाग के निदेशक इंद्रजीत ने अरनिया क्षेत्र का दौरा किया और इस आलू की खेती का जायजा लिया। उन्होंने सैनी परिवार को बधाई दी और दूसरे किसानों से कहा कि वे इस खेती से सीख लें। नई वैरायटी के आलू यहां उगाकर उन्होंने दूसरे किसानों को अपनी ओर आकर्षित किया है। अगर किसान हटकर काम करने पर आ जाएं तो मार्केट की कोई दिक्कत नहीं।
जम्मू कश्मीर के हर जिले की हस्तकला की अपनी विशेषता है और हर जिले में इससे जुड़े कारीगर हैं। उन्हें सरकारी स्तर पर प्रोत्साहन नहीं मिलता। हस्तकला से जुड़े इन कारीगरों को अपनी विशेषता अनुसार उभारने व उन्हें अपने उत्पाद बेचने के लिए उचित मंच प्रदान करने के लिए सरकार ने अब इनका पंजीकरण करने का फैसला लिया है। उपराज्यपाल के सलाहकार बसीर खान ने सभी जिलों के डिप्टी कमिश्नर को अपने अपने जिलों के कारीगरों का उनकी विशेषता आधार पर पंजीकरण करने के निर्देश दिए हैं। बसीर खान ने कहा कि प्रदेश के हर जिले की हस्तकला व हथकरघा की अपनी विशेषता है और कुछ लोग इनसे जुड़े हैं, लेकिन उचित मंच न मिलने के कारण उनके उत्पादों को बाजार नहीं मिलता। ऐसे में जरूरी है कि इन कारीगरों का उनकी हस्तकला व हथकरघा की विशेषता के आधार पर पंजीकरण किया जाए। जम्मू कश्मीर में एक बार फिर मौसम में बदलाव होगा। बारिश, बर्फबारी के साथ तापमान में गिरावट दर्ज की जाएगी। ये बदलाव 7 दिसंबर को होगा। मौसम विभाग के अनुसार 7 और 8 दिसंबर को जम्मू कश्मीर और लद्दाख के मैदानी इलाकों में बारिश व पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी होने की संभावना है। हालांकि मौसम विभाग ने 4 और 5 दिसंबर की रात को भी ऊंचाई वाले इलाकों में हल्की बर्फबारी की संभावना जताई है। उनका कहना है कि इसके बाद तापमान में और गिरावट होगी। मौसम विभाग श्रीनगर के निदेशक सोनम लोटस ने बताया कि 6 दिसंबर तक प्रदेश में मौसम इसी तरह शुष्क रहेगा। हालांकि 4 और 5 दिसंबर की रात को घाटी और लद्दाख के ऊंचाई वाले इलाकों में हल्की बर्फबारी के साथ मौसम खराब रहेगा। इसके बाद 7 और 8 दिसंबर को बारिश व बर्फबारी होगी। उन्होंने कहा कि पहले तो अगले कुछ दिनों के दौरान तापमान में कोई महत्वपूर्ण बदलाव की उम्मीद नहीं थी, परंतु एक बार फिर प्रदेश में पश्चिमी विक्षोभ का दबाव बनता दिख रहा है। इसके अलावा उन्होंने सुबह और शाम के समय कोहरा पड़ने की संभावना भी जताई।
अब वक्त हो चला एक ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
मजबूती की पहचान ACC cement, Messrs Bishandas Jaswal and sons, authorised stockist, ACC cement, 45 transport Nagar, Jammu.
Break के बाद बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ।
Anti terrorism movement of India ने रोशनी भूमि घोटाले में इस्तेमाल हुए पैसों पर जांच करवाने की मांग की है। संगठन के प्रधान खुर्शीद अहमद मलिक ने कहा कि इन घोटालों में इस्तेमाल हुए पैसों पर भी उच्च स्तरीय जांच होनी चाहिए। इसी के साथ इस्तेमाल होने वाले पैसों को भी आतंकी गतिविधियों का हिस्सा बताया। उन्होंने कहा कि दोषियों पर कड़ी से कड़ी कार्यवाही की जाए ताकि फिर से कोई ऐसा वाकया पेश न आए।
स्कैम आ रहे हैं आजकल और पिछले तीस सालों के ये स्कैम हैं जो कुछ एंटी टेररिज्म या एंटी टेररिस्ट जो मतलब एंटी नेशनल लोग थे, उन्होंने इसके आड़ में ज़मीन में पैसा लगाया, अपने क्या बोलते हैं हर तरह की डेवलपमेंट की। जो अच्छे लोग थे, जो देश से प्यार करते थे, वो वो पिछड़े पिछड़े रह गए। और मैं आपके माध्यम से ये कहना चाहता हूँ कि इसकी इंक्वायरी होनी चाहिए, इसकी जांच होनी चाहिए, ताकि ये पता चले कि इसमें कौन से लोग इन्वॉल्व थे। तो जो <clears throat> जो इसमें जिनको नुकसान हुआ पिछले पिछले तीस सालों में, उनको इंसाफ मिलना चाहिए। यही आपसे, आपके माध्यम से हमें रिक्वेस्ट है, गुजारिश है।
भैरव अष्टमी पर्व पर इस बार कोरोना काल की मार का असर रहा। मंदिर के पंडित महंत रुमिल शर्मा ने इस बार कोरोना काल को ध्यान में रखते हुए मंदिर में 5 दिवसीय होने वाले कार्यक्रमों का ब्यौरा साझा किया। पत्रकार वार्ता कर महंत ने कहा कि इस बार मंदिर की सजावट को छोड़कर सभी कार्यक्रमों को रद्द किया गया है, जिस पर महंत ने लोगों से सहयोग करने की अपील भी की।
इसका मुंह जो है वो आपने इस बार बाहर की ओर रखना है। जो 5 तारीख का दीपक सरसों के तेल का जगाओगे, उसकी महत्वता ये होगी कि ये जो कोरोना वायरस है, इसको ख़त्म करने के लिए हम 5 तारीख को ये दीपक जगा रहे हैं। और भगवान श्री काल भैरव जी भगवान शिव के पांचवें रुद्र अवतार हैं, इसलिए भी आप ये दीपक एक प्रज्वलित कर रहे हैं। 6, 7 और 8 का दीपक जैसे आप हर साल जगाते हो वैसे ही जगाना है। आपको पता ही है कि इसके जो फ़ायदे हैं, जिन घरों में कोई लंबी बीमारी चल रही है, किसी को कर्जा है, कोई ओपरी वादा है, उससे उनको निजात मिलेगी और भगवान काल भैरव जी की कृपा उस घर पर बनी रहेगी। भक्तों, श्री काल भैरव अष्टमी।
PP News Line के प्राइम टाइम के आज के इस अंक में बस इतना ही। मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त और आप देखते रहिए PP News Line. नमस्कार।
जम्मू में आई टेस्टिंग की साइंटिफिक और मॉडर्न टेक्नोलॉजी के लिए हमेशा याद रखें जहां पर रखा जाता है आपकी हर जरूरत का ख्याल।
जेम ऑप्टिशियंस, Gem Opticians with the facility of eye exercise, A scan biometry, pachymetry और ऑटोमेटेड फील्ड एनालाइजर।
और हाँ, हमारे यहाँ बढ़िया क्वालिटी के ब्रांडेड स्पेक्टिकल्स, सनग्लासेस और कॉन्टैक्ट लेंसेज मिलते हैं।
आपका भरोसेमंद एक ही नाम,
जेम ऑप्टिशियंस, गांधीनगर।
जेम ऑप्टिशियंस, नई बस्ती।
जेम ऑप्टिशियंस, अम्फल्ला।
जेम ऑप्टिशियंस, त्रिकुटा नगर।